हेलो बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा नौवीं की संस्कृत विषय के प्रश्न बैंक को हल करेंगे। और प्रश्न बैंक आपके एग्जाम के लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि बोर्ड द्वारा जारी की गई है। और प्रश्न बैंक को यदि हम पूरा हल कर लेंगे तो एग्जाम में हम 90% से अधिक क्वेश्चन हम आसानी से कर लेंगे। और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं। इसका जो प्रश्न नंबर पहला है, उचित विकल्प चित्वा लिखत सही विकल्प चुनकर हमें लिखना है। तो इसमें जो पहला है, हरिहरो इतस्य पदस्य समास विग्रह। हरिहरोह इस पद का समास विग्रह क्या है? तो इसका उत्तर होगा, ठीक है, इसका उत्तर होगा हरिह च हरह च। ठीक है, ब वाला जो है हरिह च हरह च, ये इसका समास विग्रह होगा। अब दूसरा जो क्वेश्चन है, दूसरा प्रश्न है, चंद्रशेखर इतस्मिन् पदे समास अस्ति। चंद्रशेखर इस पद में कौन सा समास है? तो इसका उत्तर होगा बहुव्रीहि समास है। ठीक है, चंद्रशेखर में बहुव्रीहि समास है क्योंकि चंद्रशेखर चांद है जिसके शिखर पर, अर्थात शिव, और यहाँ पर क्योंकि दोनों पदों से अलग एक तीसरा ही अर्थ निकल रहा है, इसलिए यहाँ पर बहुव्रीहि समास होगा। तीसरा जो प्रश्न है, तत्पुरुष समासस्य उदाहरणम नास्ति। तत्पुरुष समास का उदाहरण कौन सा नहीं है? जो नहीं है वह हमें बताना है। तो इसका उत्तर होगा नीलोत्पलम। नीलोत्पलम जो है तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है, जबकि भूतबलिह, कृष्णाश्रित और बाणहत ये तीन जो है समास जो है तत्पुरुष समास के उदाहरण है, जबकि नीलोत्पलम तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है। अब प्रश्न नंबर जो चौथा है, प्रश्न नंबर चौथा है, यथाशक्ति तस्मिन् पदे समास अस्ति। यथाशक्ति में कौन सा समास है? तो इसका उत्तर होगा यथाशक्ति में अव्ययीभाव समास है, अव्ययीभाव समास है। अगला जो पांचवें नंबर का प्रश्न है, पांचवें नंबर का प्रश्न है, कर्मधारस कर्मधारय समासस्य उदाहरणम नास्ति। कर्मधारय समास का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो जो नहीं है वह हमें बताना है। कर्मधारय समास का उदाहरण नास्ति, नास्ति मतलब कौन सा नहीं है? तो इसका उत्तर हो-, होगा पीताम्बरः। पीताम्बरः तो बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, इसलिए कर्मधारय समास का उदाहरण नहीं है, ये इसका आंसर होगा। प्रश्न नंबर जो छह है, द्विगु समासस्य उदाहरणम अस्ति। द्विगु समास का उदाहरण कौन सा है? तो द्विगु समास का जो विशेषता यह होती है कि इसमें जो पहला पद है वो संख्यावाचक होता है, तो और इसमें जो उदाहरण है पंचवटी यह इसका उत्तर होगा पंचवटी द्विगु समास का उदाहरण है, जबकि जो दशानन है इसका भी पहला पद संख्यावाचक है, लेकिन दशानन से कोई तीसरा ही अर्थ निकल रहा है, मतलब इसका अर्थ रावण होता है, इसलिए बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। तो द्विगु समास का उदाहरण है पंचवटी, ये इसका उत्तर होगा। इसके बाद जो अगला है प्रश्न नंबर जो सातवां है, अव्ययीभाव समासस्य उदाहरणम अस्ति। तो अव्ययीभाव समास का उदाहरण कौन सा है यह हमें बताना है। तो इसका उत्तर होगा प्रतिदिनम, ठीक है, प्रतिदिनम। प्रतिदिनम जो है अव्ययीभाव समास का उदाहरण है, क्योंकि इसका जो पहला पद है वह अव्यय है, प्रति जो अव्यय है, इसलिए यह अव्ययीभाव समास का उदाहरण है। अगला प्रश्न नंबर जो आठवां इसमें दे रखा, राम लक्ष्मणो इतस्मिन् पदे समासः अस्ति। राम लक्ष्मणो इस पद में कौन सा समास है? तो इसका उत्तर होगा द्वंद्व, द्वंद्व समास है इसमें, ठीक है, द्वंद्व समास है। अगला प्रश्न नंबर जो नौवां है, अधिकारः इतस्मिन् पदे उपसर्गः अस्ति। अधिकारः इस पद में कौन सा उपसर्ग है? तो इसका उत्तर होगा अधि, अधि उपसर्ग है इसमें, ठीक है। अगला जो प्रश्न नंबर दसवां है, प्राचार्यः इतस्मिन् पदे उपसर्गः अस्ति। प्राचार्य इस पद में कौन सा उपसर्ग है? ठीक है, प्राचार्य इतस्मिन् पदे उपसर्गः अस्ति, इस पद में कौन सा उपसर्ग है? तो इसका उत्तर होगा प्र, प्र उपसर्ग है यहाँ पर। तो उपसर्ग वे शब्द होते हैं जो किसी शब्द या शब्दांश के आगे लगकर या उसके पूर्व में लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। तो यहाँ पे प्र उपसर्ग है जो कि आचार्य में लगकर बन गया है प्राचार्य। अगला जो प्रश्न नंबर ग्यारहवा है, अधोलिखितेषु उपसर्ग अस्ति। इन सब में उपसर्ग कौन सा है हमें बताना है, ठीक है। नीस, ईस, गच्छति और राम में से उपसर्ग कौन सा है? अधोलिखितेषु उपसर्ग अस्ति, तो इसका उत्तर होगा नीस। नीस जो है उपसर्ग है। अगला प्रश्न नंबर जो बारहवा है, अधोलिखितेषु उपसर्ग नास्ति। इन सब में उपसर्ग कौन सा नहीं है? तो यहाँ पे जो नहीं है उपसर्ग वह बताना हमें, क्योंकि यहाँ नास्ति लिखा है, नास्ति लिखा मतलब जो नहीं है, उपसर्ग कौन सा नहीं है। तो वी, नी, परंतु, दूर। तो आप देखकर भी समझ गए होंगे कि वी तो उपसर्ग है, नी भी उपसर्ग है और दूर भी उपसर्ग है, तो यहाँ उत्तर होगा परंतु, परंतु उपसर्ग नहीं है। अब प्रश्न नंबर जो तेरहवा है, पराजय इत्यस्मिन् पदे उपसर्गः अस्ति। पराजय पद में कौन सा उपसर्ग है? तो पराजय में उपसर्ग है परा, ठीक है, परा उपसर्ग है इसमें। अगला जो चौदह नंबर का है, अधोलिखितेषु उपसर्गः नास्ति। अधोलिखित में से कौन सा उपसर्ग नहीं है? तो कौन सा उपसर्ग नहीं है? अधोलिखितेषु उपसर्ग नास्ति, कौन सा उपसर्ग नहीं है? तो इसका उत्तर होगा वद। वद उपसर्ग नहीं है, जबकि सम, निद और दूर, दुस जो है उपसर्ग है। तो इस प्रकार हमने इकाई दो के क्वेश्चन कर लिए हैं। इसके आगे जो दे रखे हैं, इसके आगे इकाई जो तीन दे रखी है प्रश्न बैंक के अनुसार उसमें भी उचित विकल्प है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे रखे हैं। तो बच्चों आपको ऑब्जेक्टिव करने बहुत ज़रूरी है। ऑब्जेक्टिव अधिक नंबर के भी आते हैं और ऑब्जेक्टिव आपकी बुक में दे भी नहीं रखे हैं, इसलिए प्रश्न बैंक में से यदि हम उनको हल कर लेते हैं तो हमारे लिए बहुत अधिक आसान होगा एग्जाम के मान से भी। इसलिए हमें ये सारे ऑब्जेक्टिव अच्छे से कर लेना चाहिए। या तो आप इसी वीडियो को देखकर कर सकते हो या फिर आप ऑब्जेक्टिव सीधे कॉपी में लिखकर भी याद कर सकते हो। तो अगला जो है तो उचित विकल्पम चित्वा लिखत, तो उचित विकल्प को हमें ढूंढ कर लिखना है यहाँ पर। तो पहला जो प्रश्न है, कमलम पदस्य पर्याय पदम अस्ति। तो कमल जो पद है इसका पर्याय मतलब पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो इसका उत्तर होगा नीरजः। नीरज जो है कमल का पर्यायवाची है, तो इसका नीरज हो जाएगा। यहाँ पर्यायवाची शब्द पूछा था। अब इसमें प्रश्न नंबर दूसरा दे रखा है, सूर्यः पदस्य पर्याय पदम अस्ति। सूर्य इस पद का पर्याय पद क्या है? तो हम आसानी से बता सकते हैं कि सूर्य इसका पर्यायवाची हो जाएगा रवि। ठीक है, रवि, यह हमें हिंदी में भी समझ में आ जाएगा। अब प्रश्न नंबर जो तीसरा है, रात्रि पदस्य पर्याय पदम नास्ति। नास्ति मतलब नहीं, तो रात्रि पद का इनमें से कौन सा पर्यायवाची नहीं है यह बताना हमें। यहाँ पे विकल्प दे रखे हैं रजनी, रजनी मतलब तो रात्रि होता है, शीतल, ठंडक, यामिनी मतलब भी रात्रि होता है और निशा मतलब भी रात्रि होता है। तो इसका उत्तर होगा शीतलम। शीतलम जो है रात्रि का पर्यायवाची नहीं है। अब प्रश्न नंबर जो चौथा है, प्रश्न नंबर जो चौथा दे रखा, चंद्रः पदस्य पर्याय पदम नास्ति। चंद्रः इस पद का पर्याय कौन सा नहीं है? तो शशि, रजनीचरः, सुधाकर और दिवाकर लिख रखे हैं। तो हमें पता है कि दिवाकर तो सूर्य को कहते हैं, तो इसमें आएगा दिवाकर। चंद्र इस पद के पर्यायवाची नहीं है, तो इसका उत्तर होगा दिवाकर जो है चंद्र का पर्यायवाची नहीं है, जबकि शशि, रजनीचर और सुधाकर इसके पर्यायवाची हैं। अब अगला प्रश्न नंबर पांच पांचवा है, सागरः पदस्य पर्याय पदम नास्ति। सागर इस पद का पर्याय पद नहीं है, नास्ति मतलब नहीं है। तो सागर इस पद का जो पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो यहाँ पे विकल्प दे रखे हैं समुद्र, नगह, वारिदह और जलदह। तो यहाँ पर जो है नगह, नगह मतलब तो पहाड़ होता है, इसलिए यह समुद्र का पर्यायवाची नहीं है। और बाकी जो तीन शब्द दे रखे हैं तीनों ही समुद्र के या सागर के पर्यायवाची हैं, समुद्र, वारिदह और जलदह। अब प्रश्न नंबर अगला जो प्रश्न नंबर छः दे रखा, राजा पदस्य पर्याय पदम अस्ति। राजा इस पद का पर्यायवाची शब्द कौन सा यह हमें बताना है। तो यहाँ विकल्प दे रखे भूपति, अधिपति, जरा और गिरी। तो इसका उत्तर होगा ठीक है, राजा इस पद का जो पर्यायवाची शब्द है भूपति, ठीक है, भूपति इसका पर्यायवाची। अगला प्रश्न नंबर जो सातवां है, सूर्योदय इतस्य विलोम पदम अस्ति। सूर्योदय इस पद का विलोम पद कौन सा है? तो सूर्योदय का विलोम बताना है हमें, तो वो हो जाएगा, सूर्योदय का विलोम हो जाएगा सूर्यास्त। ठीक है, सूर्योदय का विलोम सूर्यास्त हो जाएगा। अब इसके बाद जो प्रश्न नंबर आठवां है, जयः इतस्य विलोम पदम अस्ति। जयः इसका विलोम पद कौन सा है? तो जयः का विलोम हो जाएगा पराजयः। विलोम मतलब विपरीत अर्थ वाला शब्द बताना था, तो जय का हो जाएगा पराजय। सत्यम इतस्य विलोम पदम अस्ति। सत्यम इस पद का विलोम कौन सा होगा? तो यहाँ हो जाएगा असत्य। दसवां जो क्वेश्चन है, प्राचीनम इतस्य विलोम पदम अस्ति। प्राचीन इस पद का विलोम पद कौन सा हो जाएगा? तो वो हो जाएगा नवीन। ठीक है, तो इसका हो जाएगा नवीन। अब हम आगे देखते हैं, आगे जो इकाई चार में भी उचित विकल्प मतलब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे रखे हैं, तो इसमें जो पहला प्रश्न दे रखा है, गमिष्यति इत्यस्मिन् पदे लकारः अस्ति। गमिष्यति इस पद में कौन सा लकार है? तो इसका उत्तर होगा लट लकार। ठीक है, लट ब वाला जो है लट लकार यह होगा। इसके बाद अगला जो प्रश्न नंबर दो है, अवदत इत्यस्मिन् पदे लकारः अस्ति। अवदत इस पद में कौन सा लकार है? ठीक है, अवदत इस पद में कौन सा लकार है? तो इसका हो, होगा लंग लकार। ठीक है, लंग लकार होगा इसमें। अब अगला जो प्रश्न नंबर तीसरा है, पठतु इत्यस्मिन् पदे धातु अस्ति। पठतु इस पद में कौन सी धातु है? तो इसमें धातु पता नहीं, तो पठतु में है पठ धातु है। ठीक है, पठ धातु है। अब अगला जो प्रश्न नंबर चौथा है, प्रश्न नंबर चौथा है, भव इत्यस्मिन् पदे धातु अस्ति। भव इस पद में कौन सी धातु है यह पता नहीं, तो इसमें धातु है भू। ठीक है, कौन सी है? भू धातु है। अगला जो है, अगला प्रश्न है, गमिष्यामि इत्यस्मिन् पदे पुरुषः अस्ति। गमिष्यामि इस पद में कौन सा पुरुष है? तो इसका उत्तर होगा उत्तम पुरुष। गमिष्यामि इत्यस्मिन् पदे पुरुषः अस्ति। गमिष्यामि इस पद में कौन सा पुरुष है? तो इसका उत्तर होगा उत्तम पुरुष। अगला जो प्रश्न नंबर छः है, पठसि इत्यस्मिन् पदे पुरुषः अस्ति। पठसि इस पद में कौन सा पुरुष है? तो इसका उत्तर होगा मध्यम पुरुष। ठीक है, पठसि इत्यस्मिन् पदे पुरुषः अस्ति, तो इसका उत्तर होगा मध्यम पुरुष। जो सातवां है, वदिष्यति इत्यस्मिन् पदे वचनम अस्ति। तो वदिष्यन्ति में कौन सा वचन है? तो इसमें है बहुवचन। ठीक है, बहुवचन है। अगला जो आठवां है, गच्छताम इत्यस्मिन् पदे वचनम अस्ति। तो गच्छनाम इसमें कौन सा वचन है? तो ये है द्विवचन है। प्रश्न नंबर जो नौवां दे रखा है, अपश्यत इत्यस्मिन् पदे धातु अस्ति।
अपश्यन इतस्मिन् पदे धातु अस्ति, तो इसमें धातु है दृश, ठीक है, दृश धातु है इसमें। और अगला जो दसवां जो दे रखा है दक्ष्यति, ठीक है, अगला जो दसवां दे रखा है, दसवां जो दे रखा है द्रक्ष्यति इतस्मिन् पदे लकारः अस्ति, तो द्रक्ष्यति इसमें कौन सा लकार है, तो इसमें आ जाएगा ब वाला लट लकार, ठीक है, लट लकार। तो और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।